हेलो एवरीवन, मैं आज बनाने वाली हूँ chiken pakora. इसके लिए पहले मैंने ले लिया है बोनलेस चिकन, फिर इसमें मैंने आधा नींबू का रस डाल दिया, फिर मैंने इसमें दे दिया अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, हल्दी पाउडर और फिर मैंने इसमें ऐड किया स्वाद अनुसार नमक। और लास्ट में मैं इसमें दे दूँगी कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर देने के बाद फिर इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। मैं इसको हाथ से मिक्स कर ले रही हूँ। फिर मैंने इसको कढ़ाई में तेल गरम कर लिया और तेल में एक एक करके छोड़ दूँगी। और इसको बहुत अच्छे से फ्राई करना है डीपली, नहीं तो चिकन अंदर अगर कच्चा रह जाएगा फिर अच्छा नहीं लगेगा खाने में, तो इसको डीप डीप फ्राई करना पड़ेगा। देखिए ये फ्राई हो रहा है, यह बन गया मेरा chiken pakora. देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो पे एक लाइक ज़रूर कीजिए। आप लोग घर पे ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, मेरे हिसाब से आप सबको अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay, bye.